नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV20 NEWS. देश और प्रदेश की खबरें देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला।
और राजस्थान के डूंगरपुर से इस वक्त की एक बड़ी खबर आपको दिखा रहे हैं, जहां पुलिस ने गुजरात जा रही एक कार से कई करोड़ रुपए बरामद किए हैं। जिले की बिछीवाड़ा थाना पुलिस ने शनिवार को नेशनल हाईवे सड़क मार्ग आठ पर बड़ी कार्रवाई करते हुए साढ़े चार करोड़ रुपए कैश जब्त किया है। हवाला की काले कमाई के साथ दो आरोपियों को भी गिरफ्तार किया है। माना जा रहा है कि ये करोड़ों रुपए दिल्ली से गुजरात ले जाए जा रहे थे। फिलहाल पुलिस मामले की पड़ताल कर रही है। साथ ही दावा किया जा रहा है कि ये हवाला का रुपया है। डीएसपी मनोज सांवरिया ने बताया कि फिलहाल पैसे जब्त कर लिए गए हैं और आरोपियों से पूछताछ की जा रही है। शुरुआती जानकारी के अनुसार यह हवाला से जुड़ा हुआ मामला प्रतीत हो रहा है। हालांकि पुलिस अभी मौके पर कार्रवाई में लगी हुई है। आरोपियों को गिरफ्तार कर थाने लाया गया है। बैंकों से मशीन मंगवानी पड़ी है इन नोटों को गिनने के लिए, इसलिए मशीन भी बैंकों से मंगवानी पड़ी। नोट गिनने में ही सुबह से शाम हो गए। जब्त किए गए रुपयों की गिनती की गई है। आरोपियों से आगे भी पुलिस पूछताछ कर रही है। तो बड़ी खबर इस वक्त की राजस्थान के डूंगरपुर से, जहां पुलिस ने गुजरात जा रही एक कार से कई करोड़ रुपए बरामद किए हैं।